आप आप इप ओ री ए आई ओ आउ अंग अहाँ बोला जो साथ में मिट्टू मिट्चू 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 आया कितना मजा आया कितना मजा प्यारी बच्चों आप तयार हैं मेरे साथ मात्र भाष्षा की दुनिया में जाने के लिए आज हम सीखेंगे स्वर् तथा व्यंजन वर्ण और हिंदी मात्रा हैं KPL हिंदी अक्षर ग्यान तथा मात्र ग्यान कित में, स्वर तथा व्यंजन वर्ण और स्वर वर्णों की सभी मात्राएं हैं। जिन वर्णों के उच्चारण के लिए हमें दूसरे वर्णों की सहायता नहीं लेनी पड़ती, ऐसे वर्णों को स्वर वर्ण कहते हैं। ऐसे अ से अनार, आ से आम, इक से इमली, इ से एक जन वर्णों के उच्चारट के लिए हमें स्वर वर्णों की सहायता लेनी पड़ती है ऐसे वर्णों को व्यंजन वर्ण किंटे हैं विभिन्न प्रकार के अक्षर और मात्रा कार्ड्स के द्वारा हम विन्न विन्न प्रकार के वाक्यों और शब्दों का नर्माण कर सकते हैं जैसे फा ला फल आजा अज गारा गर अजगर का ला मा कलम बच्चों अब हम मिलने वाले हैं स्वर वर्णों की मात्राओं से जिन्हें व्यंजन वर्णों के साथ मिला कर हम नए शब्द बनाएंगे यह है आ की मात्राओं अब इससे हम एक शब्द बनाएंगे च में आ की मात्रा चा यह है एक की मात्रा ह ह में ए की मात्रा हि र हिर न ही र न हिरन बड़ी ए यह है बड़ी ए की मात्रा इ म इम ल इमल ल में बड़ी ए की मात्रा ली इम ली यह है चोटा उ यह है चोटा उ की मात्रा ख चोटा उ की मात्रा ख श ख ख बड़ा उ यह है बड़ी उ की मात्रा आ ला में बड़ी उ की मात्रा लू आ लू री यह है री की मात्रा व री की मात्रा व्रक्ष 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 ए यह है ए की मात्रा र र में आ की मात्रा रे लू रेलू यह है आ की मात्रा ब आ लू ब आ बै लू बैलू यह है ओ की मात्रा म म में ओ की मात्रा मो र मोर मोर ओ यह है ओ की मात्रा क ओ को न कौन अंग यह है अंगा की मात्रा श अंगा की मात्रा शं ख शंक शंक यह है चंद्रबिंदू की मात्रा आ आ पे चंद्रबिंदू की मात्रा आ ख आंख जाल जल भार भल जल भल रा दामे आ की मात्रा धा दामे आ की मात्रा रा धा अ अ आ इई राधा आई गा मेल आ की मात्रा जल र गाजल ल लम मेल आ की मात्रे ई लाई गाजल लाई गाजल लाई गाजल च ख चक गाजल चक स सा में बढ़े ओ की मात्रा र ज सूरज न नामें छोटी की मात्रा क लाला में बढ़े आ की मात्रा निकला सूरज निकला च च में आ और चंद्र बिन्दू की मात्रा द चांद च च में छोटे ओ की मात्रा प प में आ की मात्रा छूपा चांद चुपा प्यारी बच्चों आप इसी तरह छोटे-छोटे शब्दों को मिलाकर वाक्य बना सकते हो और वाक्यों से आप एक कहारी बना सकते हो तो आप अभ्यास करते रहिएगा आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा आप भी हिंदी अक्षर ग्यान और मात्रा ग्यान के साथ नए नए शब्द और नए नए वाक्यों का अभ्यास कर सकते हैं हापी लर्निंग